नमस्कार दोस्तों मैं सुजीत कुमार सिंग एडवांस एक्सल ट्रेणिंग से आपका स्वागत करता हूँ हमारे इस यूटूब विडियो टिक्टोरियल पे जहां आप सीखते हैं कम्प्लीट एडवांस एक्सल दोस्तों आज हमें कोश्चन के सवाल के जवाब आप एक कुश्चन का आणसर देने वाल हैं मुझे किसले इस कोश्चन पुछाए कि मैंक्रोश एक्सल में कॉलन लिस्ट से डुब्लिकेट वैलू को कैसे रिमूव करें तो चलिए इसके बारे में हम आपके साथ डिसकास करते हैं तो अगर आपके पास एक्सल के अंदर में कोई लिस्ट ऐसी है जो कि मोर दन वान टाइम रिपिटेड है जैसे कि यहां पर देखिए मुझे इसमें सिर्फ यूनिक वैलू चाहिए तो आपको चाहिए तो आप दो तरीके से ले सकते हैं दो तिन तरीके हैं सबसे पहले कि आप डेटा में यहां पर एडवांस फिल्टर लगाए इसमें आप यूनिक रिकॉर्ड ओल्री कर लेंगे तो सिर्फ आपका यूनिक ही आएगा इसको कॉपी करके जहां रखना है रखना है अगर फिल्टर ही लगाना चाहते है तो एक तर कॉमा एड़ी लिडिया और फिर इसमें हमने पहले वाली वैलो को एफ़ोर सर्फ रीच कर दिया और नीचे के तरफ इसको ट्रैग कर दिया ओन पहली कभी ता वान आएगा दूसरी कभी कभी ता पिड़ वाथए तो जो वन वाले है इसकी कांट वान है को ऑमारा यूनिक है उसको हम यहां से उठा लें दूसरा आप चाहतें कि नहीं मुझे remove भी कर देना है duplicate value को तो आप इसको select करें data में ही आपको यहां पे remove duplicate remove duplicate का option है इसको आप ok कर देजिए सारी value जो भी है और delete हो जाएगी unique value ही रहेगी और आपकी duplicate value है और delete हो जाएगी तो मेरे साब से यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और अच्छा लगा होगा तो प्लीज like button पे क्लिक कर दीजिएगा और अभी तक मैंने चैनल को subscribe नहीं कि प्लीज चैनल को subscribe करें को कि मैं per day तक 25 से 30 नए topics की वीडियो अप्लोड करता हूँ तो आपको 30 नए topic per day एक्सलर एंड बाकी हो software दिख रहा है इस ते देखने को मिलेंगे तो फटा फट मेरे चैनल को subscribe कर ले notification को on कर ले और आप अपने दोस्तों के साथ या आपने facebook और अपने वार्सब गूरूप पर भी इसको share कर सकते हैं Thank you all for this video Have a nice day